हेलो स्टूदेंट्स वेलकम यो गेन ओन माई चैनल एलर्णिंग विज सुमन तूड़े वी आर गोईंग तुसक्स अबाउट वक्षिट नमबर 72 बच्चो आज की जो हमारी वक्षिट है जो हम वक्षिट करने जा रहे हैं 72 सब्जेक्ट है हमारा इंग्लिश क्लास 10 देट है वक्षिट करें तैनल सकति क्या है। क्यानी क्या Hudson वक्षिट क्यों महिलें है जो इन दो ने बन दोirkत आसे की आध्या स्ट्र व्कारव्षिट में भी हमने नाटलЕТ और जो लमों उसकी आपस कि यह सब्णे हैं कर दो कि एस लोग जो पुरु है और इसको ऑपनी एज को ज़ली से साधी कर लेनी चाहिए क्योंकि 35 years की जो एज है वो एक ऐसी है जब तक उसे settle हो जाना चाहिए था मतलब family वाला हो जाना चाहिए था अब उससे साधी करने की बहुत जल्दी है और उसको परपोज करने आता है लेकिन बेटा की मत नहीं जुटा आपाता है नातालिया को परपोज करने की और उल्डा वो मिड़ोज को लेकर खेतों को लेकर जगडना स्टार्ट कर देते हैं और आज की जो हमारी वक्षिट है हम देखते ही continue करते हैं इसे चुपको और ल्मो की जो discussion हुई है आपस पे जो बातचीत हुई है वो हमारी आज की वक्षिट में दिखाया गया है चुपको dear one why are you like that? चुपको कहता है चुपको कौन है नातल्या के पिता जी है ये भी एक लेंडलोर्ड है ठीक है अच्छे इच फैमिली से बिलोंग करते हैं और इनकी बेटी है नातल्या और लमो जो है इनके नेवर है प्रोजी है ठीक है तो चुपको है कहता है डियर वन किसको कहता है लमो को yours मुझे कुछ नहीं चाहिए जो तुम्हारा है वो मुझे नहीं चाहिए and don't intend to give up what I have और जो मेरा है वो भी मेरा कुछ इरादा नहीं है तुम्हें देने का कि मैं कुछ दूँ ऐसी मेरी को intention नहीं है कि जो मेरा है वो भी मैं तुम्हें देना नहीं चाहता और जो तुम्हारा है वो मैं नहीं लेना चाहता Why should I? क्यों तुम्हें तुम्हें? And you know, तुम जानते हो my blood मेरे प्यारे, that if you propose to go on arguing about it अगर तुम्हें इसके बारे में ऐसे ही arguing करते रहे ऐसे ही debate करते रहे I would much sooner give up the middles to the pigeons than to you मैं अपनी मिडोज है किसको देना पसंद करूँगा? मैं दे दूँगा, give up, त्याग दूँगा, किसको दे दूँगा? Pigeants को दे दूँगा, लेकिन तुम्हें नहीं दूँगा ठीके? I would much sooner give up the middles मैं त्यागने के लिए त्यार हूँ, मैं देने के लिए तैयार हूँ लेकिन किसको दूँगा? Pigeants को दूँगा, किशानों को दूँगा, तुम्हें नहीं दूँगा ठीक है? Lomo, I don't understand मैं मेरी समझवा, ये नहीं हा रहा, मैं मेरी समझ सकता How have you the right to give away somebody else property? कि आप किसी और दूसरे की property है और आप कैसे दे सकते हूँ, आपका क्या अधिकार है उसे देने का, कह रहे हो आप किसानों को दे दोगे, कैसे दे दोगी, वो तो मेरी है, क्योंकि जोक्सनमी डोज है, उन पर तो मेरा right है, वो तो हमारी family की है, आपकी है ही नी, तो आपको क क्या अधिकार है, कि किसी दूसरे की property आप किसी और को दे दोगी, चुपको, you may take it that I know, तुम जैसा भी चाहो, मतलब सोच सकते हो, I know, मैं जानता हूँ, whether I have the right or not, क्योंकि मैं जानता हूँ, उन पर अधिकार किसका है, मेरा अधिकार है, या नहीं, यह मैं जानता हूँ, I am not used to, मैं इस चीज का आदी नहीं हूँ, कि कोई मुझे इस टोन में बात करे, being spoken to in that tone of voice and so on, इसे तुम भी क्या है, थोड़ा मतलब ऐसी टोन में बात मत करो, young man, I am twice your age, मैं तुम से दोगुनी एज का हूँ, मतलब तुम से बड़ा हूँ, डबल एज का हूँ, and I ask you to speak to me without agitating yourself and all that, or you to speak to me, और तुम्हें भी मुझे बाते करनी चाहिए, without agitation के, बिना किसी करोद के, मतलब परोद की भावना के नहीं, प्यार से, yourself and all that, ठीक है, और वैसे ही बात को, मैं यहाँ पर चुपको और लमों के बीच बात चल रही है, middle से related ही, अब दोनों फिक जैसे पहले बेटी तो कह रही थी, पिता जी भी यहीं कहने लगी, ठीक है तो अब जगड़ा उनका और जज़ाजा बढ़ जाता है ऐसे करके, वो कहता है कि नहीं मेरी है, वो कहता है, पिर उसे नतालिया को पता चलता है, कि लमों उसे प्रपोश करने आता, फिर वो रोने लग दी है, फिर उसे पिता जी भी लाँक लाते हैं, फिर वो लोग से रिलेटेड जगड़ा करने लगते हैं, ओके देखो क्वेशन कर लेते हैं, जो आज की वक्सिर्स रिलेटीर आए हैं, जो चुबको है, वो क्या चाता है कि लोगों कि तुम यह कैसे बात करनी हैं? तो हॉव डिड्ट चुप्को औन लोमों तू किस तरह बात करें चाहता है कि बात चाहिए जब कहता है कि तुम इसे मतले दुसरे की जो प्रोपरिटीए है उसको किस परकार बेचने का अधिकार रखते हो आप किस परकार किसी को दे सकते हो आपको क्या रही है यही कहना चाहता है वो तो उकसन मिडोज का मालिक कोने अलमों है वह है यह चुपको कोई अधिकार नहीं है तो उकसन बीजा राइट वीच ओफ दा फॉलोविंग स्टेटमेंट इस नोट ट्रू वीच ओफ दा फॉलोविंग स्टेटमेंट इस नोट ट्रू कौन सा जो स्टेटमेंट इसमें ट्रू नहीं है All the characters in the play are argumentative and full of pride Second, no more welcome, ये true है ये तो कि हाँ argumentative and full of pride से भरे पड़े है No more welcome सा आइडिया दे चुपको can give away उक्सर मिलो उस्टोगा बिलोंग तो ही नहीं, वो त्यार नहीं होता तो ये क्या इसमें true नहीं है Next, देख वाइर लोगर दे, pet dogs, yes ये राइट है, मैं बता रही हूं बार-बार, आगे वो अपनी dog से related जगड़ने लगेंगे लोगर चुपको accuse each other of being unfair ये भी राइट है, तो जो option second है वो राइट नहीं है, true नहीं है तो option second is the right answer of this question Next, देखो the above extract The above extract from the play Use the phrase give up Give up होता छोड़ देना, त्याग देना, मतले मैं दे दूँगा Which of the following expression is incorrect With respect to the phrase give up Give up hope, हाँ, की छोड़ देंगे, त्याग देंगे Unhealthy habits भी हम give up कर सकते हैं Doing somethings भी हम give up कर सकते हैं People give up नहीं तो option four जो है हमारा इस में इस give up phrase में suitable नहीं बैठता ठीक है, एक्स्रेस उसका incorrect बनेगा तो option four जो है people बाला Next देखो, second, third or fourth question इनका हमें answer देना है How does Natalia react when she comes to know that Lomo had come to propose her for marriage Okay, इनके जो question, answer है आगे Second, third or fourth के बिटा ये मैंने आपको return में दिये हैं यहाँ से आप कर सकते हो इनको अच्छे से और समझ दो How does Natalia react when she comes to know that Lomo had come to propose her for marriage Natalia कैसे react करती है जब उसे ये पता चलता है कि Lomo तो से प्रपोज करने आया था साधी के लिए कैसे react करती है When Natalia comes to know that Lomo had come there to propose her She was so good, उसे बड़ा सोख लगता है She cry, चिलाती है, change her stance and ask her father to fetch Lomo मंध्रस के लिए लेकर खाया है जब उसे दो फ्मों और फिर अपने पिता जी को खहते है अपनी टोनी चेंज कर लेकर तो खहती है कि लोगों को कर दो ले आना लोगों को भर लेकर आओ दो बारा ठीक है चुबको लेमेंट्स over his destiny लेमेंट्स उता पच्ताना रोणा ठीक है चुबको लेमेंट्स over his destiny of being the father of a young girl चुबको है जो एक young girl के पिता हो नी की मतलब हमें भागे को कोजते हैं कि मैं क्यों है यंग लड़की का पिता हुआ why does he call it a burden to be the father of grown up daughter वह ऐसा क्यों कहता है कि मतलब बढ़ती हुई जो लड़की है ग्रोन ऑफ डोटर हो पिताजी के बोज है उसे क्यों लगता है देखो पहले तो नातालिया क्या उसके साथ जगडा कर लेती है फिर कहते हैं पिताजी को कि नहीं लोमो को वापीस लेके आओ जो उसे पता चलता ह कि लोमो उसे प्रपोज करने आया है तो कहते है कि लेकी आओ तो जो शुपको में यह पाता है उसको लगता है कि नहीं मतलब वह क्या है फसा हुआается सिटूइशन के बीच अपने उपर बोज लगती है उसे कि हाँ यह की एक यंग अर्ल का पिता होना भी क्या है बुरी बात है चुपको है जो लेडी ड्राइवन लो मो आउट ओपी जहाउस पहले तो उसे घर से निकाल देते हैं जगड के वैंगी से जोटर बिएविंग फिर इसलिए वह गुस्से में दिखाई देती है तो फिर वह वापिस उसे बुलाने जाता है एक पिता होने का नाते ठीक है बटे इच सेंस डिस्पेक्ट्फुल टू हिम लेकिन यह क्या लगता है उसे अपनी मतलब उसे इसमें कोई डिस्पेक्ट नहीं लगी कि वह पहले तो ह मुस्सादमी को लट जगटके घड से निकाल रहे हैं भगा रहे हैं और फिर उसी को बुलाने जा रहे हैं तो इसमें क्या है अफ्मान वाले पास इसे अफ्मान लगा अपना यह सो ही कोल सिटे बर्डन टू वी दा फादरों के ग्रोन अप चाई डोटर इसलिए वह इसे क् क्या की हमने की जो प्रोसी है आपस में चोटी चोटी बातों पर अर्गिमेंट करते रहते हैं और टैंस पेस्टों अनिम्पोर्टेंट इस्टों पर अपनी फ्रेंडली डिलेशन है जो कोस्ट किमत उसकी किमत महीं लगानी चाहिए इमेजन दैट चुपको ट्राइस ट्रे नाटालया जो जो प्रोसी के साथ भी या अपने जो रिलेटिव से उनके साथ भी गुड रिलेशन सिफ हम बना कर रखनी चाहिए राइट डायलोग बिट्विन दा फादर एंड डोटर हमें वो डायलोग दिखने हैं दिमी चुपको एक्स्प्लेइन कर रहा है नाटालया को कि हां हमें यासे जो हमें जगडा नहीं करना चाहिए रिलेशन सिफ रिलेटिव उसके साथ अच्छे से रखनी चाहिए नेबर के साथ भी तो वो हमें डायलोग क्रिएट करने हैं नाटालया कहती है कि मैं मतरब आज फिर मैंने लडाई की मेरा फोल्ट था कि हाँ फिर में वो आया था और मैंसे लगने लगए चुपको इस नोट अबाउट मिस्टेक यह मिस्टेक नहीं है वेटी वी सुट आलवेज की गुड रिलेशन्स विद नेबर हमें हमेंशा क्या है अपने नेबर के साथ अच्छे रिलेशन बना के रखने चाहिए नाटालया कहती है कैसे पिताजी चुपको फर्ष्ट इंग मेंडेनी गुड रिलेशन विद नेबर इस देट वी सुट रिस्पेक्ट दा प्राइवेश्यों अधर्स हमें दूसरों की प्राइवेश्यों कुल ले लेते हैं तो हमें उसे परटिकलर टाइन पर रिटन भी करती ना चाहिए इन केश में करना चाहिए हरा अब मतलब सब्सक्राइब करने चाहिए और कभी अपनी परसनल प्रोग्लम से वो रिवील नहीं करने चाहिए दूसरों के सामने नतल्या सब्सक्राइब करने चाहिए और करने चाहिए और यहां पर आंसर है यहां से लिख सकते हो समझ भी सकते हो ओके यह थी बच्चो आज की जो हमारी वक्षिट आई है प्ले से रिलेटिद प्रपोजन जो हमारा प्ले है प्ले राइट एंटें चेपों के द्वारा लिखा गया है अगर वीडियो आपके लिए हेल्फ फुल है पिटा तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सिस्क्राइब करें थैंक यू है वे नाइस डे